कट्रा विधाल सभा में रंगदारी वा कमिशन खोरी के लिए मशूर है यहाँ पर पीए जगवीर सिहां पर कहीं आरूप लग चुके हैं दरसल सहाजापूर में विधायक के गुर्गों की गुंड़ई गया एक मामला सामने आया है जहाँ पर नेता के गुर्गों ने निर्मान की गई सडक को जैसीबी से 500 मीटर तक खोट डाला है यही नहीं विरोध करने पर नेता के गुर्गों ने 15-20 साथियों के साथ में करमचारियों को भत्ती-भत्ती गालिया देते हुए उन्हें पीटा भी है इस मामले को लेकर गुर्गपूर की कमपनी के ठेकेदार ने आरोपी पर 15-20 लोगों के खिलाफ केस भी दर्ज करवाया है पुलीस ने केस दर्ज करते हुए आरोपी की तलाज शुरू कर दी है मामला भस्टाचार से जुड़ा हुआ है जहां पर गुर्गो ने यहां पर ठेकेदार से कमिशन मागा था जिसके चलते कमिशन ना देने पर इस घटना को अंजाम दिया क्या है फुलाल पुलीस पूरे मामले में छानबीन करने में जूटी हुई है दसल पूरा मामला जेतिपूरा के बदायू रोड का है जहां पर गुरुकपूर की कमपनी के ठेकेदार शकुंतला सीहा की कमपनी रोड का निर्मान कर रही थी इस दोरान यहाँ पर जो 500 मीटर तक की सड़क बनी थी उससी जैसी भी इसे खोद भी दिया गया है और मोके से फरार हो गया है इस मामले में पुलिस ने ठेकेदार के साथी रमेश की तहरीर पर कहीं धाराओं में आरूपी जगबिर सी है और उसके साथ आए 15-20 समर्थकों के खिलाफ केस दर्श करते वे आरूपी खितलाश शुरू करती है आपको बता दे कि कमिशन खोरी का यहाँ पूरा मामला है और ठेकेदार से कमिशन मांगा जा रहा था जिसे देने से उसने इंकार करती है जिसके चलते इस घटना को अंजब दिया गया है स्वाइल कंप्रेक्टर अप्रेटर था पेवर अप्रेटर था एक लेवर था हम लोग उसी समय फते गंज गए हुए थे विट्मिंट काटा करा में हमारे पास साइड नौ बचकर नौ मिनट पर फोन आता है कि सर यहां पर जगवीर और उनके आदमी आए हुए और एक रोल मिला है कि आपरेटर लोगों ने बताया है कि बोल रहते जैसे वी द्वारा तुरंत उसको खोदने के लिए उसके बाद क्या हुआ है कि हम लोग एक बज़े रात्री 12 बज़े के आसपास आये हैं बारा एक के बीच में हम लोग देख रहे हैं कि हमारा रोड लोडर द्वार अब जैसे वी द्वारा खोदा गया है कि उसके बाद हम लोगों ने काम बंद कर दिया उसको तुरंत अब सुचना दिए जगवीर कौन है क्या बताए क्या दमंगे का है या किसका आद्मी है जगवीर सुन्यम तो यह आरा विधायक जी के आद्मी है मन्नी विधायक जी के आद्मी है और इससे पहले भी कई बार हमारे अप्रेट्रों को परेथान कर चुके हैं राफ्से में क्या बज़े थी क्यों इस तरी दबंगे क्यों कर रहे थे अब जानकारी नहीं है उस तर लोगों जानकारी होनी चाहिए किस वज़े से रीजन नहीं पता है तो आपको क् पी बारे में या किस वज़े से यह बता हो यह क्या हुआ थे उस दिर राफ यह से प्तर द्राइबर और यह च्यूंड तिन डंबाला और एक लोगों दूंपर वाला दो लोग यह बच्चे ते एक मेरा लेवर बचा था हिंगीला जो पूरी घटना के बता ही हमको तो वो बता रहा था कि पहले लोग आये एक गाड़ी से ठीक और उसके बाद में असोक ड्राइबर था उसको उतार के उसको मारने लगे ये पीछे से स्मीना लगा था इसमें घटना दे कि ये चुप गया याडी में तो यह देख रहा था फिर उसको मारा वह भाग गया फिका कर मारा लेंदा तो वह तो भाग गया और उसके बाद में डंफर उदर से आया जो ड्राइबर को लेने गया था उसको भी रुखवाया उसको रुखवा के उसके ड्राइबर को उतारा ये बाई साहिब इनको उतारा और एक नीरत था और एक पवन था इन लोगों को उतार के इनको बिमारा इनको मारा और गाली के लोज किया रोड कैसे उखाड़ा रोड जो जो जिएसबी से उखड़ा है जैसी भी साथ में लेका आए थे जिएसबी साथ में नहीं थी कौन लोग थे लोगों को कि क्या नम मैसर पता है अभी तो आये काम करने यह विदायक के आदमी थे यह तो पूरा पता नहीं विदायक के आदमी थे एक बार विदायक जी हम लोग उधर काम कर रहे थे तो जोड़ पट्टी बना रहे थे तो उसमें हाथों से जोड़ पट्ट तो समाली जाती है मसीन तो उसमें जोड़ पट्टी पुरा कर नहीं पाएगी तो दिन रुके थे उस दिन गाली गलोज कर रहे थे सालो भाग जाओ यहां से तुम्हें हाथ से किसी ने करने को बताया गाली गलोज की किया था एक दिन पे 24 तारीक प्रोलग बलग कौन विधाय है उसका चौड़ी करण वा सुब्ली गण का कार किया जा रहा है बन घंडी पुलिया के पास की घटना है कुछ व्यक्ति एक जगवीड सिंग नामग व्यक्ति उसके साथ 15-20 लोग पहुंचे और उनने वहां पर रोट को चतिजर्स्त किया कार्मचारी जो कार कर रहे थे उ सकत विदाने कारोई की जाएगी